आपके चैनल पर आते हैं आठ नौ दस पचास व्यूज, आपके चैनल पर आते हैं आठ नौ या दस बीस पचास व्यूज, तो आज आप अपने चैनल को कैसे ग्रो कर सकते हैं, अपने व्यूज को कैसे बना सकते हैं और अपने चैनल को कैसे ग्रो कर सकते हैं, इस आशा और उम्मीद के साथ में एक बेहतरीन धमाकेदार लेकर के आज फिर मैं वीडियो आ चुका हूं। आपको मैं बताऊंगा कि अपने चैनल पर व्यूज को कैसे बढ़ा सकते हैं, उसके लिए करना क्या पड़ता है, उसके लिए क्या खोज करना पड़ती है। आज मैं भी अपने चैनल का कर दिया हूं कुछ नई खोज, उसमें मैं आपको बताने वाला हूं। जो बताने वाला हूं वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। सिर्फ पाँच मिनट का कमाल है और वीडियो पर व्यूज आना चालू हो जाएगा। मेरा दावा हंड्रेड परसेंट मैं दावा कर सकता करता हूं कि आपके चैनल पर अगर आप रेगुलर काम कर रहे हैं तो चैनल पर व्यूज आना चालू हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट मैं बोलता हूँ, हंड्रेड परसेंट बोलता हूँ कि चैनल पर व्यूज आना चालू हो जाएगा। जैसे मैंने किया और करने के बाद मेरे चैनल पर ग्रो करना धीरे धीरे चालू कर गया। चालू इसलिए चूँकि हुआ कि मेरे चैनल का ग्रोथ जो है बढ़ रहा है, रीच जो है वो बढ़ रहा है। आगे चैनल किसी भी वीडियो का देखिए रीच मेरे बढ़ते जा रहा है, घट नहीं रहा है, सर्चिंग में आ रहा है, यूट्यूब सर्च में आ रहा है। तब जब आने लगा तो आज मैं आप सभी को ले चलता हूँ रेशियो एस ई ओ, अपने चैनल का seo kaise करते हैं उसको मैं दिखाने वाला हूं, बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। तो मैं देर न करते हुए ले चलता हूं अपने डिस्प्ले पर। डिस्प्ले पर आप सभी को बताता हूं, समझाता हूं और, और दिखाता हूं। ये है मेरा डिस्प्ले। डिस्प्ले पर मैं जाता हूं अपने वाई टी स्टूडियो पर, अपने ही चैनल का मैं रिव्यू करता हूं, ना कि दूसरे चैनल का। ये मेरा देखिए वीडियो कल का पड़ा हुआ है जो कि आज भी ये ऊपर को रैंक कर रहा है। रैंक करने से कोई दिक्कत मेरे उस पर नहीं जा रहा है। यहाँ पर देखिए एनालिस्टिक में जो जाते हैं तो यहाँ पर चैनल का व्यूज आप देख सकते हैं, लेकिन मैं आपको ले जाऊँगा कहीं दूसरी जगह, सोचिए मत। यहाँ पर देखिए बहुत सारे जितने मेरे वीडियो पड़े हैं, इस वीडियो का मैं रेशियो एक करने वाला हूँ और उस वीडियो का रेशियो करके मैं दिखाऊंगा और आप सभी को मैं बताऊंगा कि कैसे करते हैं। आपको एक ऐप भी बताऊंगा, ऐप के ज़रिए आपको टैग डालने में बहुत बड़ा सपोर्ट मिलेगा, जहां से आपके व्यूज बढ़ जाएंगे। ये मैं अपने कंटेंट पर गया, कंटेंट पर मैं जा कर के एक वीडियो को उठाता हूँ। कोई भी मैं एक वीडियो उठाऊँगा जो कि कई दिनों पहले का वीडियो मैं उठाता हूँ। एक वीडियो को उठाया और देखिए इसका भी इम्प्रेशन अच्छा जा रहा है। इस पर मैंने रेशियो किया हुआ है, इस पर मैंने टैग डाला हुआ है, इस पर मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, जिसकी वजह से ये वीडियो मेरा रेच रैंक में जा रहा है। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले थंबनेल के तो बनाना है, उसके नीचे आपको जो टाइटल लिखते हैं टाइटल को ही शब्द आपको ले जाना है अपने डिस्क्रिप्शन में। जो टाइटल में लिखे हुए हैं उसी को कॉपी कीजिए, अपने डिस्क्रिप्शन में ले जा कर के लगाना है।
उसके बाद आप कीवर्ड को डाल सकते हैं, आराम से डालिएगा। डिस्क्रिप्शन के बारे में मैंने कई वीडियो बना दिया है। आज मैं S E O, S E O के बारे में बताता हूं कि आपको कैसे करना है। ये देखिए मेरे चैनल का रीच है, ये वीडियो से जो है मेरे पर आ रहा है, वीडियो सर्च से कुछ भी नहीं आ रहा, सत्तर परसेंट से चल रहा है। सत्तर परसेंट के समथिंग में वीडियो पर मेरा रैंक कर रहा है वीडियो। मेरे वीडियो का ही जो वीडियो है उस पर सत्तर परसेंट मुझे व्यूज मिले हैं। कहाँ कहाँ से व्यूज मिले हैं, किस प्रकार से व्यूज मिले हैं, वो ये दिखा रहा है। मैं आपको रीच पर जाता हूँ, रीच पर मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए यूट्यूब सर्च से मुझे मिल रहा है कितना, तेईस परसेंट। यूट्यूब सर्च में मेरी यानी कि अभी वीडियो मेरा रैंक नहीं कर रहा है। अब इसको रैंक करवाना तो कैसे करवाना है, क्रोम ब्राउज़र से मुझे मिल रहा है तिरपन परसेंट, तिरपन परसेंट मुझे मिल रहा है क्रोम ब्राउज़र से, ब्राउज़र के ज़रिए। यूट्यूब सर्च से सिर्फ मुझे मिल रहा है तेईस परसेंट, तेईस परसेंट मिल रहा है। इसलिए मेरे चैनल पर व्यूज नहीं आ रहे थे। व्यूज ना आने का कारण यही है, ये यूट्यूब सर्च पे मेरा वीडियो नहीं रैंक कर रहा है। जब तक यूट्यूब सर्च पर मेरा वीडियो रैंक नहीं करेगा तब तक व्यूज नहीं आएंगे, हंड्रेड परसेंट नहीं आएंगे। आप भी इस पर जा कर के सर्च कर लीजिए, कंटेंट पर जाना, वीडियो लेना, वहाँ पर जा कर के आप रीच पर जाना, रीच पर जा कर के देख लेना आपका वीडियो कहाँ कहाँ कैसे से आपके व्यूज आ रहे हैं, कितने परसेंट आ रहे हैं, आपको दिखाई देगा और आसानी से आप समझ सकते हैं। ऊंचा नीचा थोड़ा बड़ा लगा रहता है, लेकिन आपको इस पर काम करना पड़ेगा। ठीक है, इस पर काम करने के लिए आपको मैंने दिखा दिया कि कहाँ से कैसे वीडियो पर मेरे कितने परसेंट व्यूज आ रहे हैं, वो देखिए। ठीक है ना। अब ये नीचे इस वीडियो में है, इस वीडियो में जो भी है मेरे वीडियो, इसमें भी जो इस वीडियो में सुझाव देने वाले वीडियो हैं, मतलब इस टॉपिक पर मुझे वीडियो जब मैं बनाऊंगा तो उस पर व्यूज आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा। तो उसमें से भी मेरा दो वीडियो रैंक कर रहा है, इसमें भी मेरा दो वीडियो रैंक कर रहा है। इसी टॉपिक को मैं पकड़ करके वीडियो बनाता हूँ, यहीं से मैं सर्च करके किस टॉपिक पर वीडियो बनाऊँ यहीं से मुझे मिल जाता है, उसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाता हूँ, वीडियो पर अपने आप व्यूज आने लगते हैं। जबकि मैं बहुत ज़्यादा परेशान होने के उसमें नहीं लगा हूँ, लेकिन यहाँ से इसी टॉपिक पे मिल जाते हैं, इसी टॉपिक के लगभग मिलता जुलता मैं वीडियो बनाता हूँ, उस पर मेरे व्यूज जो है वो धीरे धीरे बढ़ रहे हैं और आराम से चैनल ग्रो कर रहा है। एक दिन में चैनल ग्रो होने वाला नहीं है। अब मैं ले चलता हूँ आपको एक, आपको मैं ऐप बना बताता हूँ, उस ऐप को डाउनलोड करना है, प्ले स्टोर से जा कर के डाउनलोड कर लेना है। वहाँ से आपको जब डाउनलोड कर लेंगे तो वहाँ से भी आपको आसानी से मदद मिल जाएगी। वाई टी स्टूडियो में आपको सर्च, यहाँ पर देखिए research पर दिखाते हैं, research से भी आप सर्च कर सकते हैं अपने कीवर्ड को और आसानी से अपने टैग में डिस्क्रिप्शन में लगा सकते हैं। लेकिन मैं आपको लगाऊंगा जहां से बताऊंगा वहां पर सर्च करने की भी इतनी आवश्यकता नहीं है, आपके वीडियो के आधार पर कीवर्ड को सिर्फ चुनना है।
आपको चुन लेना है, ऐड कर देना है और आपको आगे बढ़ जाना है। तो इसके लिए बने रहना होगा, पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एक पॉइंट आज जो मैं बताने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। उस पॉइंट को अगर आप समझ गए तो आपके चैनल पर व्यूज आना हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा, आने लगेगा व्यूज और आप आगे बढ़ पाएंगे। यहाँ से देखिए कीवर्ड ये देख रहे हैं, ये कीवर्ड चल रहे हैं जो कि आज के युग में, आज के समय पर बहुत ज़्यादा सर्च में है। इस समय ये सर्चिंग में है। यहाँ से मैं बैक होता हूँ और वीडियो बिट बिड आकर जाके bid I Q, bid I Q आपको डाउनलोड कर लेना है। ये मैंने डाउनलोड किया हुआ, इस पर मैं, मैं रैंक करता हूँ और यहाँ पर करता हूँ, यहीं से मैं करूँगा अपने वीडियो का आईसीओ, SEO यहाँ से करूँगा। ये देखिए bid I Q, bid I Q अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो मैंने थंबनेल में भी इसका नाम डाल दिया है, आप जा कर के वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। अब ये मेरा खुल गया बिड I Q. यहाँ से मैं जाता हूँ research पर। research पर मैंने टच किया तो मेरा वीडियो, ये सारे वीडियो जो है यहाँ पर अटैच हो चुके हैं, क्योंकि बिड I Q जो है यूट्यूब के रिलेटिव है, यूट्यूब से ये जुड़ा हुआ है। यहाँ से भी आपको रेशियो करने में कोई दिक्कत नहीं है। SEO करना होगा तब भी आप यहाँ से कर सकते हैं। मैं अपने उस वीडियो को चुनता हूँ जिस वीडियो पर आज मुझे SEO करना है और अब मैं आपको करके दिखाता हूँ, कीवर्ड डाल के दिखाता हूँ, टैग डाल के दिखाता हूँ और आप सभी को समझाता हूँ। ये देखिए how to YouTube channel और इस पर मैं टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन, इस पर मैं रेशियो करता हूँ। यहाँ पर देखिए कीवर्ड मुझे बहुत सारे मिलेंगे, अपने आप मिलेंगे, वहाँ से सिर्फ मुझे टच करना है। इस समय मेरे वीडियो का जो है रीच वो दस, सौ में से दस पर चल रहा है। आप बीच में देख सकते हैं दस में दसवें नंबर, मतलब कि सौ अंक में से मुझे मिल रहा है यहाँ पर दस अंक। अब दस अंक को मुझे कैसे बनाना है, इसको चालीस से पचास, बीस के ऊपर ले जाना है। मैं कैसे ले जाऊंगा आप सभी देखिए। यहाँ पर मुझे मिल रहा है टैग, नीचे देखिए टैग का ऑप्शन आ रहा है, इस पर प्लस प्लस का निशान है, प्लस के निशान पर मैं टच करूंगा। प्लस के निशान पर मैं टच करके और यहीं से कीवर्ड को उठा लूँगा। देखिए मैं कीवर्ड उठाया, यहाँ से नीचे से पब्लिश किया और यहाँ पर कीवर्ड जुड़ता गया। अभी आपको मैं ले चल के इसको वाई टी स्टूडियो में भी दिखाऊंगा। लिखना है तो लिख लीजिए, वरना नहीं लिखना है तो आपको लिखना पड़ेगा। जब वाई टी स्टूडियो से या यूट्यूब से सर्च करेंगे, यहाँ से लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ प्लस पर आपको टच करना है और अपने कीवर्ड को अपने जो टाइटल डाले हैं, डिस्क्रिप्शन लिखे हैं, उसके आधार पर ही होना चाहिए, ये याद रखना। क्योंकि इसमें बहुत सारे जो कीवर्ड सर्च किए जा रहे हैं वो कीवर्ड आपको ये देता है, लेकिन उसमें से आपका कीवर्ड कौन सा आपके मतलब का कीवर्ड है उस कीवर्ड को रखना है, बाकी बाद में हटा देना है। मैं आपको बाद में हटा करके भी दिखाऊंगा वाई टी स्टूडियो में जा करके। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक, देखते रहिए, समझते रहिए और आगे बढ़िए।
अब देखिए मैं यहाँ से जैसे किया, मेरा रेशियो SEO करते ही ये पहुँच जा रहा है चौदह, दस अभी तक था दस, अब ये पहुंचा चौदह। अभी मैं और बढ़ाता हूं, देखिए चौदह अभी दिख रहा है ऊपर, अभी आपको और बढ़ता हुआ दिखाएगा। मैं बढ़ा रहा हूं, यहीं पर कीवर्ड जैसे मैं डालता जाऊंगा वैसे ही ये SEO करता जाऊंगा, वैसे ही हमारे चैनल का ये रीच अपने आप ऊपर बढ़ता जाएगा। इसमें कितने परसेंट कौन सा कीवर्ड सर्च किया जा रहा है वो भी दिखा रहा है आपको, साफ सुथरा लिखा हुआ है। आप उस वर्ड को पकड़िए जो आपके चैनल के माध्यम का है, आपके कीवर्ड है, आप वो दूसरा का कीवर्ड मत उठाइएगा ताकि वो आपको दिक्कत कर देगा। कीवर्ड वही चुनना है जो आपके डिस्क्रिप्शन और टाइटल के या वीडियो के आधारित है, उस कीवर्ड को उठाना है, दूसरे कीवर्ड को नहीं उठाना है। इसमें कीवर्ड वही मिलते हैं, बहुत सारे कीवर्ड मिलेंगे, हर प्रकार के कीवर्ड मिलेंगे। आपको समझना है, देखना है, यहीं पर आपको बहुत गौर से देखना है कि कौन सा कीवर्ड हमारे टैग का है वीडियो, या किचन का वीडियो है, या संगीत का वीडियो है, उसमें कौन सा टैग काम कर सकता है। यहाँ पर आपको समझने की ज़रूरत है और आगे बढ़ने की ज़रूरत है। यहाँ से मैं बढ़ता गया, अब देखिए मेरा ये जो है ये 18% के ऊपर जा रहा है। अभी तक 14 था, ये 18 हो गया। 18 से अभी और मैं टैग डालता हूँ, इसको SEO करता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि बड़े प्रेम से ये आगे को बढ़ता जाएगा और काम करेगा। ये कीवर्ड बहुत बढ़िया काम करेगा, ये चैनल को आप ले जा करके सर्च में लाएगा और आगे बढ़ाएगा।
अब मैं फिर से ले चलता हूँ आपको वाई टी स्टूडियो में ले चलता हूँ। वाई टी स्टूडियो में दिखाता हूँ जो कीवर्ड मैंने डाला हुआ है, जो SEO मैंने किया हुआ है वो कैसे दिख रहा है, कहाँ दिख रहा है। मैं उसी वीडियो पर जाता हूँ जिस वीडियो पर मैंने SEO किया है और SEO करके वहाँ से मैंने कीवर्ड को टैग में डाला हुआ है, कीवर्ड में डाला हुआ टैग मैं आपको फिर से दिखाता हूं। आप बने रहिए वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक comment शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा। ये देखिए यहाँ ऊपर पेन बनी है, ऊपर पेन पर आपने टच किया, पेन पर टच करने के बाद आप आ जाइए अपने टैग पर। टैग पर जब टच किया, ये देखिए जितने भी कीवर्ड मैंने वहाँ पर डाले थे वो कीवर्ड यहाँ पर आपके शो कर रहे हैं। अब यहाँ से आपको देख लेना है कि कौन सा मेरे चैनल के माध्यम का है, कौन सा मेरे चैनल पर टैग काम करेगा, कौन सा टैग नहीं काम करेगा। जो नहीं टैग काम करेगा उसको यहाँ से हटा देना है। देखिए मैं एक को हटा रहा हूँ, इसको दो बार टच करिए, ये हट गया। जैसे आप इसको दो बार टच करेंगे, पहली बार टच करेंगे तो काला होगा, दूसरी बार टच करेंगे तो हट जाएगा। ये दूसरा मैं देखिए शॉर्ट वीडियो है, शॉर्ट वीडियो भी मैंने हटा दिया, शॉर्ट वीडियो भी मैंने यहाँ से हटा दिया। इसको मैं अब कर दूंगा सेव, ऊपर सेव का ऑप्शन दिख रहा है, देखिए मैंने सेव कर दिया, ये मेरा सेव हो चुका है। अब ये टैग जो है मेरे वीडियो पर काम करेगा।
यही होता है टैग, यही होता है seo। लोग बताते हैं अपने अपने माध्यम से, लेकिन किसी को सही जानकारी seo करने की नहीं है। अगर किसी को सही जानकारी होती तो वो अपने चैनल में मिलियन नहीं 10-20 मिलियन लाता और एक दिन में 2 वीडियो डालता, 4 वीडियो डालता महीने में, और आज वो कहाँ होता कोई पता नहीं। लेकिन लोग अपने अपने अलग-अलग ऐप का इस्तेमाल करते हैं, अलग-अलग अपने आइडिया का इस्तेमाल करते हैं, अलग-अलग अपने प्रकार से अपने वीडियो को seo करते हैं और उसमें टैग डालते हैं, डिस्क्रिप्शन में शब्द लिखते हैं, जो कीवर्ड आज सर्च किए जा रहे हैं उसी कीवर्ड को अपने वो डिस्क्रिप्शन में ले जा कर के लगाते हैं। वहाँ से उनके चैनल का ग्रो होता है, चैनल सर्च में जाता है। जब चैनल कीवर्ड को आप डालेंगे तो उस कीवर्ड को डालते ही उसमें आपका वीडियो रैंक करने लगेगा, उसमें आपका भी वीडियो आने लगेगा। 2 नंबर 4 नंबर पर नहीं आएगा। शुरू में आप अगर कहें सही नहीं है तो आपके 10 नंबर 20 नंबर पर वीडियो 100% आएगा, कोई शक नहीं है। तो thank you for watching. Video को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार। जय हिंद, जय भारत। फिर मिलते हैं किसी अगले ब्लॉग में नए जोश नए उत्साह के साथ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक comment शेयर करिएगा। जय हिंद, बाय।